jadu ka btan. तज़ीन एक दिन अपनी अम्मी के सुई धागे बटनों वाले डब्बे से खेल रही थी। खेलता खेलता ही वो बटनों से तज़ीन एक दिन अपनी अम्मी के सुई धागे बटनों वाले डब्बे से खेल रही थी। खेलता खेलता ही वो बटनों से अपने जहन में एक कहानी बना चुकी थी जिसमें खुसूसी तौर पर उस काले बटन का जिक्र था जो उसने दादी अम्मा के काला लिबास से उतारा था। तज़ीन बोली, एक दफ़ा का जिक्र है कि कहीं एक बड़ी जालिम जादूगरनी रहती थी जिसके पास जादू की छड़ी थी, जिसके एक सिरे पर एक काला सितारा लगा हुआ था, जिसके दरमियान में एक हीरे जैसा मोती जड़ा हुआ था और जो भी उस हीरे की तरफ देखता उस पर हीरे का जादू चल जाता था और उस जादू के असर से उस शख्स को जो भी हुक्म दिया जाता वो उस पर अमल करता। उस जादूगरनी के नज़दीक ही एक बहुत रहमदिल और नेक खातून रहती थी। एक दिन वो खातून जिसका नाम रेशमन था जादूगरनी के बाग में सैर करने आई। जादूगरनी एक दरख्त के नीचे सो रही थी और उसकी छड़ी उसके हाथ से छूट कर ज़रा दूर गिरी हुई थी। रेशमू को वो छड़ी इत्तिफाक से मिल गई। वो बोली, इस पर कितना खूबसूरत सितारा लगा हुआ है। उसने छड़ी से वो जादू का सितारा उतार कर अपने लिबास में लगा लिया। फिर अचानक जादूगरनी जाग गई और इधर उधर छड़ी ढूंढने के बाद उस तरफ भागी जिधर रेशमू जा रही थी। फिर उनका आमना सामना हो गया। जब जादूगरनी रेशमू के सामने आई और उसकी नज़र रेशमू के लिबास पर लगे चमकदार सितारे पर पड़ी तो खुद उसके जादू का शिकार हो गई। रेशमू जादूगरनी से बोली, मुझे बड़ी प्यास लगी है, क्या मुझे कुछ पीने को दे सकती हो? जादूगरनी मुदबाना अंदाज में बोली, क्यों नहीं, ज़रूर। फिर वो रेशमू के लिए पानी लेकर आई जो उसने पिया। फिर मुस्कुराकर रेशमू बोली, बहुत शुक्रिया, तुम बहुत हमदर्द हो। ये अल्फाज जादूगरनी पर फौरी असर कर गए क्योंकि जो अल्फाज रेशमू के मीना से निकलने थे वो पूरे हो जाने थे। जादूगरनी इन अल्फाज से हमेशा के लिए हमदर्द और नेक बन गई। और फिर रेशमू जो असल में तज़ीन की दादी अम्मा थी को कभी मालूम नहीं हुआ कि उनके पास जादू का सितारा है और जादू के सितारे ने भी कभी किसी को नुकसान नहीं पहुंचाया क्योंकि दादी रेशमू हमेशा सबको ऊंचाई का सबक ही देती थीं। इसलिए सब खुश थे, हत्ता कि हमदर्द और नेक होने वाली जादूगरनी भी।